नमस्कार छात्रों, मैं aartee yadav. आज हम hindi लोक भारती नौवीं कक्षा कविता क्रमांक छः ए सखी इस कविता का अध्ययन करेंगे। छात्रों, ए सखी इस कविता के कवि अमीर खुसरो जी हैं, जिनका जन्म बारह सौ तिरपन और जिनकी मृत्यु तेरह सौ पच्चीस में हुई है। बच्चों, इनका मूल नाम अब्दुल हसन यमीनुद्दीन खुसरो है। चौदहवीं सदी के लगभग दिल्ली के निकट रहने वाले एक प्रमुख कवि, शायर, गायक और संगीतकार थे बच्चों। इनका परिवार कई पीढ़ियों से राज दरबार से संबंधित था। स्वयं अमीर खुसरो ने आठ सुल्तानों का शासन देखा था। छात्रों, क्या आपको पता है अमीर खुसरो प्रथम मुस्लिम कवि थे जिन्होंने hindi शब्दों का खुलकर प्रयोग किया है। वह पहले व्यक्ति थे जिन्होंने hindi, हिंदवी और फारसी में एक साथ लिखा है। उन्हें खड़ी बोली के आविष्कार का श्रेय दिया जाता है। वे अपनी पहेलियों और मुकरियों के लिए जाने जाते हैं बच्चों। सबसे पहले उन्होंने अपनी भाषा के लिए हिंदवी का उल्लेख किया था। वे फारसी के कवि भी थे। अमीर खुसरो को hindi का तोता कहा जाता है बच्चों। छात्रों, आज की जो हमारी कविता है ए सखी, यह पहेलियों का ही एक रूप है। पहेलियाँ यानी बुझव्वल, जिस तरह हम कोई चीज़ बूझते हैं उसी तरह यह भी एक पहेलियाँ हैं जो लोक प्रचलित है बच्चों, जिसका लक्ष्य मनोरंजन के साथ-साथ बुद्धि चातुर्य की परीक्षा लेना होता है। इस कविता में अमीर खुसरो जी ने इन मुकरियों के माध्यम से अपनी विशेष शैली में पहेलियाँ बुझाई हैं और स्वयं इनके उत्तर भी दिए हैं। अर्थात बच्चों, मुकरियाँ मुकरियों का मतलब होता है कि हम जो पहेलियाँ पूछते हैं, जब पहेलियाँ पूछते हैं तो हमारी पहेलियों में ही इनके उत्तर भी होते हैं। जिस तरह पहेलियाँ होती हैं तो हम पहेलियाँ पूछते हैं तो सामने वाला उत्तर देता है, लेकिन मुकरियों में ऐसा नहीं है। यहाँ पर हम प्रश्न भी करते हैं और स्वयं ही उत्तर भी देते हैं।
छात्रों, अब हम अपने पहले पद पर चलते हैं। हमारा पहला पद, रात समय वह मेरे आवे, रात समय वह मेरे आवे, भोर भय वह घर उठ जावे, भोर भय वह घर उठ जावे, यह अचरज है सबसे न्यारा। हे सखी साजन ना सखी तारा, हे सखी साजन ना सखी तारा। अर्थात बच्चों ध्यान से देखो, रात समय वह मेरे आवे, आवे यानी आना, भोर भये वह घर उठ जावे, भोर भोर यानी सवेरा, भय यानी होना, घर उठ जावे, यह अचरज है सबसे न्यारा। अचरज यानी आश्चर्य, न्यारा यानी अद्भुत, अनोखा। हे सखी साजन ना सखी तारा। इसका भावार्थ कुछ इस तरह है बच्चों। यहाँ पर कवि कहना चाह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं बच्चों, कि जो नायिका है वो अपनी सखी से पूछती है। क्या पूछ रही है? पूछना यानी यहाँ पर बूझना, बूझ रही है अपनी सखी से। क्या बूझ रही है कि रात के समय वह मेरे पास आते हैं रात में, और सुबह होते ही वह उठकर चले जाते हैं। यह आश्चर्य सबसे न्यारा है, यानी यह आश्चर्य है, न्यारा है, अद्भुत है, अनोखा है। क्या है सखी, क्या यह साजन है? फिर स्वयं नायिका उत्तर देती है और कहती है, नहीं सखी, वह साजन नहीं है, वह तो तारा है। क्या है बच्चों? तारा। तो हमारी पहेली का क्या उत्तर आया? तारा। चलो छात्रों, हम अपने दूसरे पद पर चलते हैं। हमारा दूसरा पद कुछ इस तरह है। वह आवे तब शादी होए, वह आवे तब शादी होए, उस दिन दूजा और न कोई, उस दिन दूजा और न कोई, मीठी लागे वाके बोल, हे सखी साजन ना सखी ढोल, हे सखी साजन ना सखी ढोल। यहाँ पर ध्यान देना बच्चों, हम इसका पहले शब्दार्थ देखेंगे। वह आवे तब शादी होए, होए यानी होना, उस दिन दूजा और न कोई, दूजा, दूजा यानी दूसरा, और न कोई, कोई यानी कोई, यानी उस दिन दूसरा और कोई याद नहीं आता। आगे, मीठी लागे वाके बोल, मीठी लागे, लागे यानी लगना, वाके, वाके यानी उसके, बोल यानी जो हम बोलते हैं, हमारी आवाज़, यानी उस दिन कोई और आवाज़ मीठी नहीं लगती, उसकी ही आवाज़ मीठी लगती है। हे सखी साजन ना सखी ढोल। तो अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। हमारा भावार्थ कुछ इस तरह है। यहाँ पर कवि नायिका के द्वारा अपनी सखी से पहेली बूझ रहे हैं। देखो, नायिका अपनी सखी से पहेली बूझते हुए क्या कह रही है? वह आता है तब शादी होती है। ध्यान देना बच्चों, जब वह आता है तब शादी होती है। शादी के दिन उसके सिवा कोई और नहीं होता। ध्यान दिया आपने कि वह आता है तब शादी होती है और शादी के दिन उसके सिवा कोई और नहीं होता। उसके बोल बड़े मीठे लगते हैं, बड़े प्यारे लगते हैं, यानी उसकी आवाज़ हमें बड़ी मीठी और बड़ी प्यारी लगती है। हे सखी, क्या यह साजन है? और फिर स्वयं नायिका उत्तर देते हुए कहती है, नहीं सखी, वह ढोल है। क्या उत्तर मिला हमें बच्चों? ढोल, यानी वह साजन नहीं है, वह क्या है? ढोल है। चलो छात्रों, अब हम अपने तीसरे पद पर चलते हैं। जब मांगू तब जल भरी लावे, जब मांगू तब जल भरी लावे, मेरे मन की तपन बुझावे। मन का भारी तन का छोटा, मन का भारी तन का छोटा, हे सखी साजन ना सखी लोटा, हे सखी साजन ना सखी लोटा। अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। जब मांगू तब जल भरी लावे, मांगू यानी मांगना, तब जल भरी लावे, लावे यानी लाना, मेरे मन की तपन बुझावे, तपन यहाँ पर प्यास यानी मेरी प्यास से है। मन का भारी, मन यानी मेरा मन का भारी, यहाँ पर भारी का अर्थ है बड़ा। तन का छोटा, यहाँ पे तन का अर्थ हुआ शरीर और तन का छोटा, यहाँ पर तन का मतलब हुआ पानी। हे सखी साजन ना सखी लोटा, लोटा यानी वो बर्तन जिसमें हम पानी पीते हैं। उसी तरह अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। कवि के अनुसार नायिका अपने सखी से पहेली बूझते हुए कहती है, क्या कह रही है पहेली बूझते हुए? जब मैं मांगती हूँ वह मेरे लिए जल भर के लाता है। अर्थात नायिका जब मांगती है तब वह जल भर के लाता है और मेरे मन की ताप को बुझाता है। ताप यानी प्यास को बुझाता है, यानी वो मेरे लिए पानी भर के लाता है और मेरी प्यास बुझाता है, अर्थात मेरी प्यास को बुझाता है। और भले ही शरीर का छोटा है वो, यानी शरीर से छोटे आकार का है, लेकिन उसका हृदय विशाल है, लेकिन उसका जो मन है वो विशाल यानी बहुत बड़ा है। उसका मन जो है बहुत बड़ा है, वो दिल का विशाल है, वो दिल का बड़ा है। हे सखी, क्या यह साजन है? नायिका स्वयं उत्तर देते हुए कहती है, ना सखी, यह लोटा है, साजन नहीं है। क्या है बच्चों? लोटा।
चलो बच्चों, अब हम अपने चौथे पद पर चलते हैं। बेर बेर सोवत ही जगावे, बेर बेर सोवत ही जगावे, ना जागू तो काटे खावे। व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, हे सखी साजन ना सखी मक्खी, हे सखी साजन ना सखी मक्खी। चलो अब हम शब्दार्थ देखेंगे। बेर बेर सोवत ही जगावे, बेर बेर यानी बार बार, सोवत ही यानी सोते हुए, सोते ही, जगावे यानी जगाना, ना जागूं तो काटे खावे यानी जब मैं नहीं उठती तो काटता और खाता है। व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, व्याकुल होना यानी परेशान होना, हक्की बक्की यानी भौचक्की रह जाना। हे सखी साजन ना सखी मक्खी। तो अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। यहाँ पे कवि कहते हैं, कवि क्या कह रहे हैं नायिका के द्वारा, क्या पहेली बूझ रहे हैं, जरा हम ध्यान देंगे। यहाँ पर कवि पहेली बूझ रहे हैं कि वह बार बार सोते हुए मुझे जगाता है, यानी जब मैं सो जाती हूँ तो वह मुझे बार बार जगाता है। अगर मैं नहीं जागती यानी मैं नहीं उठती तो वह मुझे काटता है और परेशान करता है। और मैं परेशान हो गई हूँ, एकदम परेशान, और कुछ कर नहीं पा रही हूँ। हे सखी, क्या यह साजन है? तो नायिका स्वयं ही उत्तर देती है, ना सखी, यह तो क्या है, मक्खी है। तो इसका अर्थ क्या हुआ बच्चों, हमारा उत्तर क्या मिला हमें यहाँ पे, मक्खी। तो कहने का अर्थ हुआ बेर बेर सोवत ही जगावे, यानी बार बार मुझे सोते हुए जगा रहा है। ना जागूं तो काटे खावे, यानी वो मुझे काटता है जब मैं नहीं उठती तो। व्याकुल होकर मैं हक्की बक्की हूँ, यानी मैं बहुत परेशान हो गई हूँ और परेशान होकर मैं जो है परेशान हो जाती हूँ। तो वह कौन है बच्चों, साजन नहीं है, वह कौन है, मक्खी है। चलो छात्रों, अब हम अपने अगले पद पर चलते हैं। अति सुरंग है रंग रंगीली, अति सुरंग है रंग रंगीली, है गुणवंत बहुत चटकीलो, है गुणवंत बहुत चटकीलो, राम भजन बिन कभी न सोता, राम भजन बिन कभी न सोता, क्यों सखी साजन ना सखी तोता, क्यों सखी साजन ना सखी तोता। अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। अति सुरंग है रंग रंगीली, अति सुरंग है रंग रंगीली, सुरंग यानी सुंदर रंगों वाला, रंग रंगीली, रंग रंगीली यानी खुश मिजाज, उसका जो स्वभाव है वो हमेशा हंसमुख खुश रहने वाला है। गुणवंत बहुत चटकीलो है, गुणवंत, गुणवंत यानी गुणवान, सभी गुणों से संपन्न। बहुत चटकीलो, चटकीलो यानी मन को लुभाने वाला ऐसा रंग है, यानी चमकदार रंगों वाला। राम भजन बिन कभी न सोता, बिना राम का भजन किए कभी सोता नहीं है। क्यों सखी साजन ना सखी तोता। अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। यहाँ पे नायिका अपने सखी से क्या पहेली बूझ रही है, तो नायिका अपने सहेली से पहेली बूझते हुए कहती है कि वह बहुत ही सुंदर रंगों वाला है, यानी बहुत खूबसूरत रंग है उसका, और खुश मिजाज है। खुश मिजाज यानी कि खुश रहने वाला, उसका चरित्र जो है, उसका जो स्वभाव है वो खुश रहने वाला है, हमेशा प्रसन्न रहता है, हमेशा खुश रहता है। उसके साथ ही वह गुणवान और चमकीले रंगों का भी है। उसके साथ ही साथ वो कैसा है, गुणों से संपन्न है, एकदम गुणवान है और चमकीले रंगों का भी है, यानी चमकदार रंगों वाला है जो मन को लुभाता है। राम का भजन किए बिना वह कभी नहीं सोता। इसका अर्थ यह हुआ यानी बिना भजन किए वो कभी नहीं सोता है। हे सखी, क्या वह साजन है? और फिर नायिका स्वयं ही उत्तर देते हुए कहती है, ना सखी, तोता है। तो यहाँ पे कहने का अर्थ क्या हुआ बच्चों? हे सखी साजन ना सखी तोता, यानी हमारा उत्तर क्या हुआ? तोता। तो हम उसे कैसे कहेंगे? अति सुरंग है रंग रंगीले है गुणवंत बहुत चटकीलो, राम भजन बिन कभी न सोता, क्यों सखी साजन ना सखी तोता। तो हमारा उत्तर क्या आया? तोता। चलो छात्रों, अब हम अपने अगले पद पर चलते हैं। हमारा अगला पद कुछ इस तरह है। अर्ध निशा वह आयो भौन, अर्ध निशा वह आयो भौन, सुंदरता बरने कवि कौन, सुंदरता बरने कवि कौन, निरखत ही मन भयो आनंद, निरखत ही मन भयो आनंद, क्यों सखी साजन ना सखी चंद, क्यों सखी साजन ना सखी चंद। तो अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। अर्ध निशा वह आयो भवन, अर्ध निशा यानी आधी रात को, आयो भवन, भवन यानी भवन को, घर पर, वह आधी रात को घर पर आया। सुंदरता बरने कवि कौन, बरने यानी वर्णन करना, वर्णन करना। निरखत ही, निरखत ही मन भयो आनंद, यानी निरखत यानी देखते ही हमारा मन आनंद से भर गया। हे सखी साजन ना सखी चंद, चंद यानी चंद्रमा।
तो अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। यहाँ पे कवि पूछते हैं, यानी नायिका पहेली पूछ रही है, बूझ रही है किससे? सखी से। क्या पहेली बूझ रही है या पूछ रही है? आधी रात को वह भवन में आता है, यानी आधी रात बारह बजे के बाद वह कहाँ आता है? भुवन में, घर में। उसकी सुंदरता का वर्णन कोई कवि नहीं कर सकता, यानी वो इतना खूबसूरत है कि उसका, उसकी जो सुंदरता है, जो उसकी खूबसूरती है, उसका वर्णन कोई कवि नहीं कर सकता। वो बहुत ही खूबसूरत है। उसे देखते ही मन आनंद से भर उठता है, यानी वो इतना खूबसूरत है कि उसको देखते भर ही अपना मन खुश हो जाता है, अपने मन, अपना जो मन है, अपना जो दिल है वो आनंद से भर जाता है। हे सखी, क्या यह साजन है? फिर उत्तर देते हुए स्वयं कवि कहते हैं, स्वयं नायिका कहती है, क्या कहती है? नहीं सखी, यह तो चंद्रमा है, चंद है, चंद यानी चंद्रमा है, चांद है, जो इतना खूबसूरत है कि उसको देखते ही हमारा मन जो है आनंद से भर जाता है। तो हमारा उत्तर क्या हुआ बच्चों यहाँ पर? चंद्रमा, यानी पहली का जो उत्तर है वो क्या है? चंद्रमा। चलो छात्रों, अब हम अपने अगले पद पर चलते हैं। हमारा अगला पद कुछ इस तरह है। शोभा शोभा सदा बढ़ावन हारा, अखियन से छिन होत न न्यारा। शोभा सदा बढ़ावन हारा, अखियन से छिन होत न न्यारा। आठ पहर मेरो मनरंजन, आठ पहर मेरो मनरंजन, क्यों सखी साजन ना सखी अंजन, क्यों सखी साजन ना सखी अंजन। अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। शब्दार्थ ध्यान देना। शोभा सदा बढ़ावन हारा, शोभा, शोभा यानी सौंदर्य, सदा, सदा यानी हमेशा, बढ़ावन हारा यानी हमेशा सौंदर्य को बढ़ाता है। अखियन से छिन होत न न्यारा, अखियन यानी आंखों से, छिन यानी पल भर, होत न न्यारा यानी पल भर वो आंखों से अलग नहीं होता, एकदम अनोखा है वो। आठ पहर में रो मनोरंजन, आठ पहर, पहर यानी तीन घंटे का समय, आठ पहर यानी कि एक पहर तीन घंटे का, तो आठ पहर चौबीस घंटा यानी एक दिन पूरा। मेरो यानी मेरा, मनोरंजन यानी मेरे मन को प्रसन्न करने यानी करने वाला, यानी पूरे चौबीस घंटा यानी पूरे दिन मेरे मन को प्रसन्न रखने वाला, ऐसी चीज। क्यों सखी साजन, क्या वह साजन है? ना सखी अंजन, यानी वह क्या है? अंजन है। तो अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। नायिका आगे पहेलियां बुझाते हुए क्या कह रही है अपने सखी से, देखो।
कहती है, हमेशा आँखों की सुंदरता को बढ़ाने वाला है। क्या करने वाला है? आँखों की खूबसूरती को बढ़ाने वाला, आँखों की सुंदरता को बढ़ाने वाला। साथ ही साथ आँखों से क्षण भर के लिए भी अलग नहीं होता, यानी हमारी आँखों से क्षण भर के लिए भी वो अलग नहीं होता। आठों पहर वह मेरे मन को भाता है, यानी आठों पहर यानी चौबीस घंटा, यानी पूरे दिन वह मेरे मन को एकदम भाता यानी अच्छा लगता है। हे सखी, क्या यह साजन है? फिर स्वयं ही उत्तर देते हुए नायिका कहती है, नहीं सखी, वह क्या है? अंजन है। अंजन यानी काजल है। क्या है सच्चा बच्चों? काजल। क्या है उत्तर मिला हमें? काजल। चलो बच्चों, अब हम अपने अगले पद पर चलते हैं। जीवन सब जग जासो कहे, जीवन सब जग जासो कहे, वा बिनु नेक न धीरज रहे, वा बिनु नेक न धीरज रहे, हरे छिनक में हिय की पीरा, क्यों सखी साजन ना सखी नीर, क्यों सखी साजन ना सखी नीर। तो अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। जीवन सब जग जासो कहे, जीवन सब जग, जग यानी संसार, जासो कहे यानी जिससे कहे, वाह बिनु नेक न धीरज रहे, वाह बिनु बिना, नेक यानी तनिक भी, उसके बिना तनिक भी धीरज, धीरज यानी धैर्य नहीं रह सकता, यानी उसके बिना धीरज नहीं रहता। हरे छिनक में हिय की पीरा, छिनक यानी क्षण में, हिय की पीरा यानी हिय यानी दिल की, दिल के दर्द को हर लेता है, पीरा यानी दर्द। क्यों सखी साजन ना सखी नीर। तो अब हम इसका भावार्थ देखेंगे। नायिका अपने सखी से प्रश्न करते हुए कहती है, यानी यहाँ पे पहेली पूछ रही है अपनी सखी से, और क्या पहेली पूछ रही है वो जरा ध्यान दो। जिसे सारा संसार जीवन कहता है, पूरी दुनिया जिसको जीवन कहती है, क्या है वो? तथा जिसके बिना सज्जन भी धैर्य नहीं रख सकता, जिसके बिना सज्जन भी धीरज नहीं रख सकता, धैर्य नहीं रख सकता, यह एक क्षण में ही हृदय की पीड़ा को हर लेता है, यानी पल भर में, पल भर में वो हमारी तकलीफ को ख़त्म कर देता है, हमारे दर्द को ख़त्म कर देता है, हमारी पीड़ा को हर लेता है। हे सखी, क्या यह साजन है? फिर स्वयं ही उत्तर देते हुए नायिका कहती है, क्या कहती है? हे सखी, यह क्या है? नीर है। नीर यानी जल। क्या है बच्चों? जल। तो जल जिसको पूरी दुनिया जीवन कहती है, जल ही जीवन है।
और जिसके बिना सज्जन भी अपना धैर्य खो देता है, धीरज खो देता है और पल भर में वह हमारी प्यास को बुझाता है, यानी हमारे दर्द को, हमारे दिल के दर्द को, हमारी पीड़ा को ख़त्म करता है। तो वह क्या है? साजन नहीं है, वह क्या है? जल है। बिन आए सब ही सुख भूले, बिन आए सब ही सुख भूले, आए तो अंग अंग सब फूले। सीरा भई लगावत छाती, सीरा भई लगावत छाती, क्यों सखी साजन ना सखी पाती, क्यों सखी साजन ना सखी पाती। तो बच्चों अब हम इसका शब्दार्थ देखेंगे। बिन आए सब ही सुख भूले, सब ही, सभी यानी सभी, सुख भूले यानी सारे सुख भूल जाते हैं, बिना उसके हम सारा सुख भूल जाते हैं। आए तो अंग अंग सब फूले, आए तो अंग अंग यानी हमारा अंग अंग प्रफुल्लित हो जाता है, खुश हो जाता है। फूले यानी पुलकित होना, खुश होना। सीरा भई लगावत छाती यानी छाती से लगाते ही हमारी छाती जो है ठंडक, ठंड पड़ जाती है, यानी शीतल हो जाती है, शांत हो जाती है। क्यों सखी साजन ना सखी पाती। तो अब हम इसका भावार्थ एक साथ देखेंगे। नायिका कहती, यानी नायिका पहेली बुझाते हुए अपनी सखी से क्या पूछ रही है? कह रही है कि उसके ना आने पर कुछ भी अच्छा नहीं लगता, यानी जब वो नहीं आता है तो हमें कुछ अच्छा नहीं लगता, अर्थात जैसे सारा सुख भूल जाता है, यानी जब वो नहीं आता है तो हमारा सारा सुख हम भूल जाते हैं, हम बहुत दुखी हो जाते हैं। और जब वह आता है, यानी जब वह आता है तो हमारा अंग अंग में, हमारे अंग अंग में प्रसन्नता छा जाती है, यानी हमारा अंग अंग बहुत खुश हो जाता है, हम बहुत खुश हो जाते हैं। उसे सीने से लगाते ही छाती शीतल हो जाती है, यानी हमारे छाती को, हमारे हृदय को ठंडक मिलती है, हमें सुख मिलता है। हे सखी, क्या यह साजन है? और स्वयं ही नायिका उत्तर देते हुए कहती है, नहीं सखी, यह तो पाती है। पाती यानी चिट्ठी है। क्या है बच्चों? चिट्ठी है। तो यहाँ पे कवि ने कितने खूबसूरत ढंग से पहेलियां बूझते हुए यानी मुकरियों के द्वारा हमें कहा है, बिन आए सब ही सुख भूले, आए तो अंग अंग सब फूले। सीरा भई लगावत छाती, क्यों सखी साजन ना सखी पाती। चलो बच्चों, हम अब एक साथ ध्यान देंगे, पूरी कविता का सार देखेंगे। इस कविता में कवि अपनी पहेलियों के माध्यम से बताते हैं कि रात के समय आने वाला और सुबह घर चले जाने वाला क्या है बच्चों? तारा है।
सबकी शादी कराने वाला और मीठे बोल वाला ढोल है। जल पिलाकर प्यास बुझाने वाला लोटा है। सोते समय काट कर जगाने वाली मक्खी है। सुंदर रंग वाला गुणवान और राम भजन किए बिना न सोने वाला तोता है। अर्धरात्रि को घर आने वाला और सुंदरता का भंडार चंद है, यानी चांद है। आँखों की शोभा बढ़ाने वाला और आँखों से एक क्षण भी दूर न होने वाला क्या है बच्चों? काजल है। जीवन नाम से प्रसिद्ध और क्षण में हृदय की पीड़ा दूर करने वाला जल है। आते ही प्रसन्नता लाने वाला और छाती को शीतल करने वाला पत्र है, यानी हमारी चिट्ठी है। तो इस तरह हमें पूरी कविता से इसका जो भावार्थ है, अर्थ है, वो हमें मिलता है। चलो बच्चों, अब हम स्वाध्याय पर चलते हैं। चलो अब हम प्रश्न क्रमांक एक पर चलते हैं। मुकरियों के आधार पर निम्नलिखित शब्दों की विशेषता लिखिए। प्रश्न क्रमांक एक, शब्द क्या है? मैंने यहाँ पर आपको शब्द दिए हैं, तोता, नीर, अंजन, ढोल, इस तरह चार शब्द आपको दिए हैं। पहला मैंने आपको बता दिया, राम भजन किए बिना कभी न सोने वाला, ये क्या है? तोता की विशेषता है। उसी तरह नीर की क्या विशेषता कविता में दी है? क्षण में हृदय की पीड़ा को हरने वाला, यानी दर्द को हरने वाला। उसी तरह तीसरा अंजन, अंजन यानी इसकी विशेषता मैंने कविता में दी है, क्या है उसकी विशेषता? आठ पहर तक मनोरंजन करने वाला। उसी तरह ढोल की भी विशेषता मैंने कविता में दी है, मीठे बोल बोलने वाला। तो इस तरह आपको यह चारों शब्दों की विशेषता लिखनी है। अब हम प्रश्न क्रमांक दो पर चल, चलते हैं। निम्नलिखित पद्यांश का भावार्थ लिखिए। मैंने यहाँ पर आपको पद्यांश दिए हैं, पद जो हैं वो दिए हैं, उस उसके जो भावार्थ हैं जो मैंने आपको कविता में समझाए हैं उसको आपको अपनी कॉपी में लिखना है। पहला पद मैंने आपको दिया है, रात समय वह, जो पहला पद है सखी तारा, तो इसका भावार्थ जो है आपको लिखना है। उसी तरह दूसरा अति सुरंग है सखी तोता, तो इसका भी भावार्थ आपको लिखना है। उसी तरह अंतिम तीसरा जो है वो बिना आए सबही सखी पाती, यानी पाती वाला जो पद है उसको आपको लिखना है। ये तीनों पदों का भावार्थ आपको अपनी कॉपी में लिखना है। तो अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक तीन पर। प्रश्न क्रमांक तीन हमारा कुछ इस तरह है, पुस्तकों का संसार, ज्ञान मनोरंजन का भंडार, इस संदर्भ में अपने विचार लिखिए। यानी पुस्तकों पुस्तकें जो है वो ज्ञान का भंडार है, मनोरंजन का भंडार है, तो इस पर अपने विचार यानी अपने भावनाओं को, अपने विचारों को लिखना है।
इस तरह हमारी जो कविता है हे सखी, वह संपन्न होती है, पूरी होती है। इसका स्वाध्याय आपको अपनी कॉपी में लिखना है। धन्यवाद।